श्मशान घाट से लौटते समय पीछे मुड़कर क्यों नहीं देखना चाहिए? पुराणों के अनुसार ये बताया गया है कि मृत्यु के बाद आत्मा तेरह दिनों तक अपने परिजनों और घर के आसपास भटकती रहती है। अब आत्मा को परलोक जाने के लिए सांसारिक मोह को छोड़ना बहुत जरूरी होता है। अगर अंतिम संस्कार के समय उसका कोई भी परिजन पीछे मुड़कर देखता है तो आत्मा को लगता है कि वह उससे अब भी प्रेम करता है, जिसके कारण आत्मा को मुक्ति नहीं मिल पाती और उसे कष्ट भोगना पड़ता है। और इसी मोह रूपी धागे को तोड़ने के लिए किसी को भी पीछे मुड़कर नहीं देखना चाहिए। मित्रों, कमेंट में जय गरुड़ देव अवश्य लिखे।